Mr. Speaker, the Prime Minister of the Republic of India ये देश अपने प्रधान मंत्री से कितनी अगनी परिक्षाय लेगा? सिर्फ इसलिए कि वो अपने आपको प्रधान सेवक कहता है? सारी दुनिया के लिए संसार के सबसे बड़े लोकतंत्र का वो प्रधान मंत्री है जो अपने देश को बदल रहा है उसे संसार के अग्रणी राष्ट्रों की शेड़ी में लाकर खड़ा करने के लिए अथक निरंतर प्रेतनशील है लोग उसका गुरगान करते हुए नहीं ठकते हैं वो जहां भी जाता है लोग उसके सम्मान में सिर जुकाते हैं उसकी बात सुनना चाहते हैं उसकी आग्वानी करने के लिए अन्यान निर देशों के राष्ट्रा ध्यक्ष सारे के सारे प्रोटोकॉल छोड एरपोर्ट पर आ जाते हैं और जब वो वापस सुदेश लोटता है तो कुछ मान सम्मान या जो भी कुछ उसे उपहार में मिला है वो सब समर्पित कर देता है अपने देशवाशियों को 130 करोड देवी देवताओं को वो कहते नहीं ठकता कि वो उनका सेवक है रात को 3 बजे लोटता है लंबी हवाई यात्रा के बाद और फिर सुबह 6 बजे तयार रहता है काम पर चलने के लिए 18 घंटे 20 घंटे काम करके जब वो घर लोटता है तो उस प्रधानमंत्री आवास में वो अकेला ही होता है कोई उसके सामने एक प्लेट रख देता होगा उसमें खिचडी परस देता होगा जिसे खाके एक गिलास पानी पीके वो अपनी कुछ घंटे की नीन लेने के लिए अपने बिस्तर पर लेट जाता होगा सुबह के बारे में सोचते हुए नई चनौतियों का सामना करने के लिए अपने विरोधियों के मन गढंत जूटों का वार सहने के लिए आतंक वाज से लड़ने के लिए गालियों की लगातार बोचार जहलने के लिए प्रधान सेवक, शौकिदार, ये सारे नाम उसने अपने आप ही ओड लिये हैं उसे पता था कि अगर गलती से भी उसने अपने आपको इस देश का प्रधान मंतरी कह दिया तो पहार तूट पड़ेगा लोग कहेंगे, देखो ये चायवाला, ये मोदी, अपने आपको प्रधान मंतरी समझ रहा है ये संग का प्रचारक जो घर-घर भोजन के लिए भटकता था, इसका खुद ही सिर घूम गया है वो प्रधान सेवक ही बना रहा, और एक सेवक की तरह, हाथ जोड़े खड़ा रहा कभी शिकायत नहीं की, पलट के जवाब नहीं दिया ये ही कहता गया, एए मेरे मालिकों, आगे क्या हुक्म है, जो बजा लाओं और मालिकों को देखिए, तैयार रहते हैं फरमाईश लेके कभी मन में ये नहीं आता, कि सेवक सोया की नहीं, उसने कुछ खाया की नहीं वो जितनी लगन से भी अपनी ड्यूटी बजाए, शिकायतें थमने का नाम ही नहीं लेती उल्टा, इस देश के निठले, खांदानी बेएमान, लंपट, भरष्ट और राजनीती में अभी अभी जन्में छिछोरे राचनितिक भी कहते हैं कि चौकिदार चोर है, उनके भाड़े के टट्टू तालियां बजाते हैं और देश ये तमाशा देखता है, छुटबईये, लफवाज, चुन-चुन के गालियों की इजाद करते हैं हमारे प्रधान सेवक के लिए उनके अनाप शनाप वक्तवियों का सिलसला थमने का नाम ही नहीं लेता कितनी परिक्षाएं चाहिए इस देश को ये कहने के लिए कि हे प्रधान सेवक, हे चौकिदार, हम कृतगे हैं तुम्हारे या फिर ये देश कृतगिता ग्यापन की परमपरा ही भूल गया है